आखिरकार tejasswi prakash के लिए किसने कहा इतनी ज्यादा ओवर एक्टिंग, यानी कि tejasswi prakash को किसी ने कह दिया है ओवर एक्टिंग की दुकान। चलिए पूरी खबर की जानकारी आपको मैं बताऊंगी इस वीडियो में, किसने कहा tejasswi के लिए ऐसा। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर ले, स्निगी स्निग्धा के नाम से मौजूद हूं मैं। अब आप सभी को बता दूं कि लगातार tejasswi prakash को लेकर आखिरकार किसने कह दी ये बात कि इतनी ज़्यादा ओवर एक्टिंग। जैसा हम सभी को पता है कि इन दिनों tejasswi prakash bigg boss season 15 की विनर बनने के बाद सीधे हमें नजर आ रही हैं ऑन स्क्रीन नागिन सीजन 6 में अपने ज़बरदस्त वेल कैरेक्टर के साथ, यानी कि प्रथा के किरदार में नजर आ रही हैं tejasswi. और फाइनली प्रथा के किरदार को फैंस काफ़ी सारा प्यार दे रहे हैं। इसी बीच अब आपको बता दूं कि जब, अ, रिसेंटली, अ, tejasswi स्पॉट हुई पैपराजीज के सामने karan kundra के साथ, ऐसे में वो छिपती छिपाती भागती हुई अपनी गाड़ी की तरफ आई और वो बोलती हैं, अरे तुम लोगों को आखिरकार कैसे पता चल जाता है कि हम यहाँ पहुँचे हैं और तुम कैसे पीछे पीछे आ जाते हो। यानी कि ये वर्ड्स जो हैं ये tejasswi ने कहा है पैपराजीज को। अब इसी वीडियो को लगातार वायरल, ये वीडियो वायरल हो रहा है और इस पर अलग-अलग तरह के कमेंट्स आ रहे हैं। कुछ लोग ये कहते हुए नजर आए कि इतनी ज़्यादा ओवर एक्टिंग, तुम लोग खुद ऐसी हरकतें करते हो जिससे लाइमलाइट में आओ और इतनी ओवर एक्टिंग करने की फिर क्या ज़रूरत है। तो ऐसे में आपको बता दूं कि कुछ लोगों को tejasswi का यूं पैपराजीज को बोलना कि तुम लोग पीछे पीछे कैसे आ जाते हो, तुम लोग कैसे हमें स्पॉट कर लेते हो, हर जगह कैसे पहुंच जाते हो, ये सब बोलना लोगों को पसंद नहीं आया और इस वजह से लोगों ने कह दिया कि tejasswi prakash कर रही हैं ओवर एक्टिंग। तो आखिरकार आपको बता दूं कि tejasswi prakash के इस पर, अ, लोग, लोग उनकी इस हरकतों को पसंद नहीं कर रहे हैं। इस वजह से लोग जो उन्हें पसंद नहीं करते हैं वो उन्हें ऐसी बातें कहते हुए नजर आ रहे हैं कि आखिरकार इतनी ओवर एक्टिंग कैसे कर लेते हो, ओवर एक्टिंग की दुकान, और कई सारी बातें कह रहे हैं। बेसिकली आपको बता दूं कि जब भी कोई सेलिब्रिटी स्पॉट होता है कहीं पे भी, उनके पीआर्स जो हैं वो बेसिकली पहले से पैपराजीज को इन्फॉर्मेशंस देते हैं कि ये यहाँ जाने वाले हैं, ये यहाँ स्पॉट होने वाले हैं, उसके बाद ही पैपराजीज वहाँ स्पॉट होते हैं। लेकिन tejasswi जो इतनी ज़्यादा ओवर एक्टिंग करने के साथ साथ ये बात कह रही हैं कि आखिरकार तुम लोग कैसे पहुंच जाते हो हर जगह, तो ये बात, अ, लोगों को पसंद नहीं आई, जिसके बाद इस वीडियो पर लोग अलग-अलग तरह के अपने-अपने कमेंट्स कर रहे हैं। तो इस पर ओवर एक्टिंग की दुकान यानी कि ओवर एक्टिंग कहा गया है, कर रही हैं tejasswi, इस पर आपके क्या है रिएक्शन, क्या आप इससे सहमत हैं? कमेंट करके ज़रूर बताएं। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चैनल के साथ।